अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का एक और प्लान दुनिया के सामने आ गया है और ये प्लान ऐसा है जो कि आगामी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान टीम को और भी खतरनाक बना देगा। टीम इंडिया समेत टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शिरकत कर रही हर बड़ी टीम के लिए ये एक बड़ा खतरा साबित हो सकता है।
या ये जो अपकमिंग टी ट्वेंटी सीरीज होने वाली है ना, उसमें बाबर आजम पांच ऐसे रिकॉर्ड बना सकते हैं जो आपको पता नहीं होगा कि बाबर आजम को 45 रन की दरकार है, है 4000 T twenty international cricket run पूरे करने के लिए।
टीम के साथ नए हेड कोच गैरी कर्स्टन तो जुड़ ही चुके हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आगामी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अपनी टीम के और भी अच्छे प्रदर्शन और खिताबी जीत की उम्मीद करते हुए वेस्ट इंडीज के पूर्व दिग्गज कप्तान और वर्ल्ड क्रिकेट के सबसे खूंखार बल्लेबाजों में शुमार विवियन रिचर्ड्स को एक बड़ी पेशकश दे दी है।
बाबर आजम अब टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एज ए कैप्टन सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बैटर बन गए हैं। बाबर आजम ने एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड जो है अपने नाम कर लिया है।
जी हाँ, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में महामुकाबला भारत और पाकिस्तान का तो होने वाला है, लेकिन उससे पहले कप्तान बाबर आजम फॉर्म में आ चुके हैं, चौके छक्कों की बरसात कर रहे हैं, इसके अलावा वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना रहे हैं।
बाबर आजम को 83 रन की दरकार है, मैं सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड बना लेगा।
अब वो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले कैप्टन बन गए हैं। बाबर आजम एज ए बैटर कप्तानी करते हुए सबको पीछे छोड़ करके नंबर वन पे पहुंच गए हैं,
विराट कोहली को पीछा छोड़ देंगे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में, विराट भी पीछे रह जाएंगे। ये तो हो गया दूसरा रिकॉर्ड।
विराट कोहली और रोहित शर्मा को पीछे छोड़ते हुए अब टी ट्वेंटी के किंग बाबर आजम बन गए।
उस प्लेस पे पहुंच गए हैं जहां वो जाना बहुत पहले से डिजर्व कर रहे थे। बाबर आजम दुनिया के पहले ऐसे कैप्टन बन सकते हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में जो कप्तान रहते हुए चार हज़ार रन बना दे।
इंग्लैंड में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले विदेशी बल्लेबाज बन जाएंगे।
बाबर आजम ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले रोहित शर्मा और विराट कोहली को डराया।
इंग्लैंड और पाकिस्तान की सीरीज से पहले बाबर आजम, जो कि बहुत बड़ा ब्रांड है, पांच बड़े रिकॉर्ड अपने नाम करने वाले हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने सर विव रिचर्ड के साथ पाकिस्तानी टीम के लिए एज अ मेंटोर रखने का फैसला किया है, जो कि पाकिस्तानी टीम के लिए एक बहुत अच्छी और मुफीद फैसला है। सर विव रिचर्ड वेस्ट इंडीज की कंडीशन से बखूबी आगाह है और ये दीगर ममालिक के लिए ख़तरे का सबब बन सकते हैं। इस वीडियो में हम आप लोगों के साथ बाबर आजम के पांचों रिकॉर्ड और सर विव रिचर्ड के हवाले से भारतीय मीडिया की मुकम्मल रिपोर्ट शेयर करेंगे, तो हमारे साथ आखिर तक रहिए।
तो पांच रिकॉर्ड के बारे में आपको बताएंगे जो बाबर आजम आने वाले इस सीरीज में, जो इंग्लैंड के साथ जो सीरीज होने वाली है, इसमें बाबर आजम बड़े आराम से बना सकते हैं। बाबर आजम को 45 रन की दरकार है। जी हाँ, 45 रन की दरकार है 4000 T twenty international cricket run पूरे करने के लिए। अब तक बाबर आजम ने उनतालीस सौ पचपन रन बनाए हैं और मैं आपको बता दूं कि बाबर आजम दूसरे ऐसे प्लेयर बनेंगे जिन्होंने 4000 रन बनाने का मुकाम हासिल किया है। अब दूसरा एक रिकॉर्ड मैं आपको बता देता हूं, बाबर आजम को टोटल 83 रन की दरकार है।
टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड बना लेगा बंदा, सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड बना लेगा ये। तिरासी रन बाबर आजम अगर बनाते हैं तो बन जाएंगे, बन जाएंगे। विराट कोहली को पीछा छोड़ देंगे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में, विराट भी पीछे रह जाएंगे। ये तो हो गया दूसरा रिकॉर्ड। तीसरा रिकॉर्ड ये है कि बाबर आजम को छियानवे रन की दरकार है। छियानवे रन अगर वो बनाते हैं तो इंग्लैंड में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले विदेशी बल्लेबाज बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे? विदेशी बल्लेबाज बन जाएंगे। चौथा रिकॉर्ड ये है कि बाबर आजम को जो है वो अड़तालीस रन की दरकार है, अड़तालीस रन की दरकार है इंग्लैंड के खिलाफ सबसे ज्यादा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में रन बनाने के रिकॉर्ड। इंग्लैंड के खिलाफ बाबर आजम बन जाएंगे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज। पांचवा रिकॉर्ड यह है कि बाबर आजम को चारों मैच जीतने पड़ेंगे, चारों मैच जीतने पड़ेंगे। इससे होगा क्या, एक तो बाबर आजम पाकिस्तान के पिछले 30-40 साल के इतिहास में व्हाइट बॉल सीरीज में, व्हाइट बॉल सीरीज में आ, आ, जीतने वाले वो कप्तान बन जाएंगे पाकिस्तान के सिर्फ और सिर्फ पहले। चार जीरो से अगर आप जीत लेते हो, चार जीरो से अगर आप जीत लेते हो तो इंटरनेशनल टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज्यादा विन करने वाला ये बंदा ऑलरेडी तो बन चुका है, लेकिन जीत का पचासा लगा लेगा।
पाकिस्तान के कैप्टन बाबर आजम ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक बहुत ही बड़ा वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है।
वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना दिया और विराट कोहली और रोहित शर्मा को पीछे छोड़ते हुए अब टी ट्वेंटी के किंग बाबर आजम बन गए। दरअसल टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज्यादा 50 प्लस रन बनाने वाले खिलाड़ी सबसे पहले नंबर पर अब बाबर आजम आते हैं। बाबर आजम ने विराट कोहली और रोहित शर्मा को पीछे छोड़ दिया है। विराट ने 38 बार 50 प्लस का स्कोर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में बनाया है, तो रोहित शर्मा के नाम ये रिकॉर्ड 34 बार का है। लेकिन अब बाबर आजम के नाम ये रिकॉर्ड उनचालीसवीं बार का हो गया है।
तो बाबर आजम अब टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एज ए कैप्टन सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बैटर बन गए हैं। काफ़ी नज़दीक वो ऑलरेडी पहले ही पहुंच चुके थे इस वर्ल्ड रिकॉर्ड के। पहले ही मैच में थोड़े रन और बनाते, जो मैच हुआ न्यूजीलैंड के खिलाफ पहला टी ट्वेंटी, तो उसी में ये रिकॉर्ड बन जाता बाबर का। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए। बाबर आजम ने एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड जो है अपने नाम कर लिया है। अब वो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले कैप्टन बन गए हैं। देखिए विराट कोहली, रोहित शर्मा जैसे कैप्टन रहे हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में, ओएन मॉर्गन जैसे कैप्टन रहे हैं, एरन फिंच, केन विलियमसन जैसे कैप्टन रहे हैं, और ये सारे बहुत अच्छे बैटर भी थे। लेकिन Babar Azam as a batter कप्तानी करते हुए इन सबको पीछे छोड़ करके नंबर वन पे पहुंच गए हैं, उस प्लेस पे पहुंच गए हैं जहां वो जाना बहुत पहले से डिजर्व कर रहे थे। बाबर आजम दुनिया के पहले ऐसे कैप्टन बन सकते हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में जो कप्तान रहते हुए चार हज़ार रन बना दे। दोस्तों आपको क्या लगता है, चार हज़ार या पाँच हज़ार? कुछ कम बोल रहा हूं मैं। कुछ
पाकिस्तान ने बनाया खूंखार प्लान, अब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में दिखेगा बहत्तर साल का कप्तान। महामुकाबले पर मंडराया महाखतरा।
जी हां, पाकिस्तान क्रिकेट टीम जो कि आगामी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए पूरी तरह से तैयार होती हुई नजर आ रही है। मौजूदा वक्त में पाकिस्तान की टीम इंग्लैंड दौरे पर है, जहां पर उसे चार मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज खेलनी है। हालांकि पाकिस्तान बोर्ड ने अब तक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए अपनी टीम का ऐलान नहीं किया है। अगले अड़तालीस से बहत्तर घंटों में ऐसा माना जा रहा है कि टीम का ऐलान भी हो जाएगा। लेकिन पाकिस्तान टीम के ऐलान से पहले ही अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का एक और प्लान दुनिया के सामने आ गया है और ये प्लान ऐसा है जो कि आगामी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान टीम को और भी खतरनाक बना देगा। टीम इंडिया समेत टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शिरकत कर रही हर बड़ी टीम के लिए ये एक बड़ा खतरा साबित हो सकता है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आगामी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अपनी टीम के और भी अच्छे प्रदर्शन और खिताबी जीत की उम्मीद करते हुए वेस्ट इंडीज के पूर्व दिग्गज कप्तान और वर्ल्ड क्रिकेट के सबसे खूंखार बल्लेबाजों में शुमार विवियन रिचर्ड्स को एक बड़ी पेशकश दे दी है। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए सर विवियन रिचर्ड्स को पाकिस्तान टीम में बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है, जिसका औपचारिक ऐलान भी वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तान टीम के ऐलान के साथ किया जा सकता है। पाकिस्तानी मीडिया में आ रही रिपोर्ट्स के मुताबिक sir Vivian Richards Pakistan team के मेंटोर बन सकते हैं। पीसीबी की विवियन रिचर्ड्स से इसे लेकर बातचीत भी शुरू हो चुकी है। गौरतलब है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 अमेरिका और वेस्टइंडीज में खेला जाना है और पीसीबी वेस्टइंडीज की कंडीशंस को समझने के लिए सर विवियन रिचर्ड्स के अनुभव का फायदा अपनी टीम को देना चाहता है।
भारतीय मीडिया की मुकम्मल रिपोर्ट्स आप लोगों ने देखी होगी, जिसमें बाबर आजम इंग्लैंड के खिलाफ चार टी ट्वेंटी मैच सिर्फ खेलने के बाद पांच रिकॉर्ड बनाएंगे और ये रिकॉर्ड बाबर आजम के पास सिर्फ ही रहेंगे। बाबर आजम के पांच रिकॉर्ड में सबसे बड़ा जो रिकॉर्ड होगा वो एज अ कैप्टन सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड होगा। सर विव रिचर्ड पाकिस्तान के लिए एज अ मेंटोर के तौर पर काम करेंगे, जो कि पाकिस्तानी क्रिकेट के लिए एक खास किस्म की अपॉर्चुनिटी है। आप लोगों का क्या ख्याल है बाबर आजम के पांचों रिकॉर्ड के हवाले से? हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।